नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं Stock Market Millionaire की सीरीज में। आज की सीरीज में हम बात करेंगे पांच ऐसे स्टेप्स जो एज ए beginner हमें फॉलो करने हैं ताकि हम अपनी Investing की राइट स्ट्रेटेजी बनाएं और अपने इन्वेस्टेड अमाउंट को करोड़ों रुपए के पोर्टफोलियो तक लेकर चलें। सबसे पहला जो स्टेप है वह है open trading and demat account. अपना ट्रेडिंग एंड DeMat account आप खोलें और ट्रेडिंग एंड DeMat account खोलने के लिए आपका एक बैंक अकाउंट होना चाहिए, पैन कार्ड, आधार कार्ड की कॉपी आप अपने बैंक में सबमिट करें। आप किसी भी ब्रोकिंग कंपनी के साथ अपना trading account खोल सकते हैं, DeMat account खोल सकते हैं। और बहुत सारे बैंक्स तो ये फैसिलिटी डायरेक्ट देते हैं, जैसे आईसीआईसीआई बैंक है तो आईसीआईसीआई बैंक में ही सेविंग अकाउंट है और उसी के साथ वो आईसीआईसीआई डायरेक्ट आपको दे देते हैं जिसमें आपका ट्रेडिंग एंड DeMat account होता है। तो सबसे पहला काम है DeMat account खोलना। दूसरा जो स्टेप है वो है इन्वेस्टमेंट बजट सेट करना कि आपकी इनकम का कितना आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं। मैंने आपको एग्जाम्पल के रूप में बताया कि जो भी अर्निंग आप करते हैं उसका ट्वेंटी परसेंट इन्वेस्ट करें। तो फॉर एग्जांपल अगर आपकी सैलरी एक लाख रुपए है तो कम से कम बीस हज़ार रुपये महीना आप इन्वेस्ट करना शुरू करें, या अगर आप सिर्फ बीस हज़ार रुपये कमाते हैं तो कम से कम दो हज़ार रुपये इन्वेस्ट करना शुरू करें। ये डिपेंड करता है कि आपकी इनकम कितनी है। और कई बार ऐसा भी होता है कि हमारे पास पास्ट परफॉर्मेंस की सेविंग्स जो इकट्ठी हैं, हम उन सेविंग्स को इन्वेस्ट करके भी अपना Demat account स्टार्ट कर सकते हैं, ट्रेडिंग स्टार्ट कर सकते हैं। तो आपको वो अमाउंट इन्वेस्ट करना है जिसकी आपको प्रेजेंट में ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। फाइन। अगला जो थर्ड स्टेप है वो है सेट योर इन्वेस्टमेंट गोल। आप जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं उसका गोल क्या है, क्यों कर रहे हैं आप investment, why you are investing. Like simply investing कि भाई ठीक है मेरा पैसा मेरे पास है तो बैंक में हमें मिलने वाला रिटर्न जो है वो साढ़े चार पाँच परसेंट है, एफडी में सात आठ परसेंट है, तो क्यों ना मैं Share Market में इन्वेस्ट करूं ताकि मुझे अठारह बीस परसेंट का रिटर्न आ जाए। ये भी कारण हो सकता है। या आपका स्पेसिफाइड गोल भी हो सकता है कि मेरा एक स्पेसिफाइड गोल है, इसको पूरा करने के लिए मैं अपने पैसे को इन्वेस्ट कर रहा हूं और ग्रो कर रहा हूं। जैसे आपका ड्रीम हाउस है, आपकी ड्रीम कार है, जो फर्दर एजुकेशन के लिए आपने इन्वेस्ट करना शुरू कर दिया है, या आप रिटायरमेंट की प्लानिंग कर रहे हैं, या किसी टाइम ड्यूरेशन में आपको कभी पैसे की ज़रूरत पड़ने वाली है। फाइन, जैसे आपकी सिस्टर की मैरिज होनी है, आपसे दस साल बाद आपको पैसे की ज़रूरत है, तो आप Investing शुरू करें और अपना गोल ज़रूर डिसाइड करें कि किस गोल को लेकर आप Investing शुरू कर रहे हैं। फोर्थ जो स्टेप है, don't expect quick gain. Quick gain कमाने की कोशिश कभी भी ना करें और ना कभी एक्सपेक्ट करें। मतलब पचास परसेंट, सौ परसेंट, दो सौ परसेंट, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ परसेंट की एक्सपेक्टेशन ना रखें। अट्ठारह से बीस परसेंट एक बहुत अच्छा रिटर्न होता है। ध्यान रखिए, इन्वेस्ट हमेशा Long Term के लिए करें। जब आप लंबे समय के लिए इन्वेस्ट करेंगे तो आपकी जो Compound Interest की पावर है वो आपकी कैपिटल को बहुत बड़ा कर देगी, आपके इन्वेस्टमेंट को बहुत बड़ा कर देगी। Intraday trading, swing trading, as a beginner इस पर ध्यान ना दें, क्योंकि यहाँ पर कई बार क्या होगा कि हाई रिस्क होने की वजह से आपका पैसा डूब जाएगा। आगे आने वाली क्लासेस में आपको बताऊंगा इंट्राडे ट्रेडिंग क्या होती है या swing trading क्या होती है, इंट्राडे के क्या-क्या लॉसेज हैं, क्या-क्या बेनिफिट्स हैं, वो सब कुछ हम एक्सप्लेन करने वाले हैं।
अल्बर्ट आइंस्टाइन ने एक बात कही थी कि compound interest is eighth wonder of the world. विश्व का आठवां अजूबा है Compound Interest. इसको एक एग्जाम्पल के माध्यम से मैं आपको बताता हूं। मान लीजिए आपकी इनकम पचास हज़ार रुपये है, फाइन, और उसका बीस परसेंट मैंने आपसे कहा था आप इन्वेस्ट करें। अगर आप वो पचास हज़ार रुपये में से बीस परसेंट सिर्फ बैंक में डिपॉजिट करते जाएंगे तो आपका पैसा बहुत ज़्यादा ग्रो नहीं होगा। मैं मान लेता हूँ वो दस हज़ार रुपये का इन्वेस्टमेंट आप Share Market में इन्वेस्ट कर रहे हैं और राइट स्ट्रेटेजी और राइट नॉलेज को इंप्लीमेंट करके कर रहे हैं और आपको सिर्फ बारह परसेंट का रिटर्न मिल रहा है। तो मान लेते हैं हर महीने जब आप दस हज़ार रुपये जमा करेंगे तो एक साल में जाकर एक लाख बीस हज़ार रुपये आपके जमा होंगे, लेकिन हर महीने आपको Compound Interest भी मिल रहा है। मैंने कहा था Compound Interest ना, इसका जो बेनिफिट होता है वो Long Term में होता है। तो पहले साल जो आपका पैसा बन जाएगा दस हज़ार, सिर्फ दस हज़ार रुपये इन्वेस्ट करने पर वो बनेगा एक लाख छब्बीस हज़ार आठ सौ पच्चीस रुपये। मतलब आपने इन्वेस्ट कितना किया, एक लाख बीस हज़ार, और आपका बन कितना गया एक लाख छब्बीस हज़ार आठ सौ पच्चीस रुपये, बारह परसेंट एनुअल रिटर्न के हिसाब से। सेकेंड ईयर आपका पैसा कितना हो जाएगा, वो लगातार आप दस हज़ार रुपये हर महीने इन्वेस्ट करते जाएंगे तो दो लाख सत्तर हज़ार रुपये लगभग आपका हो जाएगा। पाँच साल बाद वो हो जाएगा आठ लाख सोलह हज़ार छः सौ इक्यासी रुपये। दस साल बाद आपका हो जाएगा वो तेईस लाख रुपए, पंद्रह साल बाद पचास लाख रुपए, बीस साल बाद एक करोड़ रुपए। और यहाँ देखना आप Compound Interest की पावर क्या है। पच्चीस साल बाद अब वो सीधा आपका डबल होने वाला होगा, एक करोड़ नब्बे लाख रुपए वो अमाउंट हो जाएगा। तीस साल बाद वो अमाउंट तीन करोड़ पचास लाख रुपए हो जाएगा और पैंतीस साल बाद लगभग सात करोड़ रुपए। लेकिन पैंतीस साल में आपने इन्वेस्ट कितना किया, दस हज़ार गुना में बारह मतलब एक लाख बीस हज़ार गुना में पैंतीस साल लगभग बयालीस लाख रुपए आपने इन्वेस्ट किया, जो Compound Interest की पावर लगने के बाद आपका अमाउंट लगभग सात करोड़ के इक्विवेलेंट हो जाएगा। अब आप में से बहुत सारे लोग ये बात कहेंगे कि माहेश्वरी जी हम तो पैंतीस साल का इंतजार नहीं कर सकते, तो मैंने तो इन्वेस्टमेंट दस हज़ार की बात की है और रिटर्न की बात की है सिर्फ बारह परसेंट की। मान लीजिए आप बीस हज़ार, क्योंकि जैसे जैसे आपकी इनकम बढ़ती जाएगी, आप आगे ग्रो करते जाएंगे, आप अपनी इनकम का ज़्यादा परसेंट भी इन्वेस्ट कर सकते हैं, या आप अगर बीस परसेंट भी इन्वेस्ट कर रहे हैं और आपकी इनकम रेगुलर बढ़ रही है तब भी आपका जो अमाउंट है वो बहुत बड़ा होने वाला है। अब कुछ लोग यहाँ पर कहेंगे माहेश्वरी जी आपने तो तीस साल पैंतीस साल के बारे में बता दिया, इतना लंबा समय किसके पास है? तो फ्रेंड्स यहाँ इन्वेस्टमेंट भी एग्जाम्पल के रूप में मैंने टेन थाउजेंड ली है, फाइन, और रेट ऑफ रिटर्न जो लिया है वो लिया है बारह परसेंट। वो पंद्रह भी हो सकता है, अट्ठारह भी हो सकता है, बीस भी हो सकता है। कई बार तो Share Market में आपको और ज़्यादा मिलने वाला रिटर्न हो जाता है। फिफ्थ जो स्टेप है वो है invest with diversification. Warren Buffett एक बात कहते हैं, do not put all eggs in one basket. सारे के सारे अंडे ना एक बास्केट में मत रखो। ठीक उस तरह से Share Market में जब आप इन्वेस्ट करें तो किसी एक कंपनी पर सारा का सारा पैसा इन्वेस्ट ना करें, एक तरह के शेयर में इन्वेस्ट ना करें, उसको डाइवर्सिफाई करें, मतलब five is to three is to two के रेशियो में। फॉर एग्जाम्पल आप सौ रुपये इन्वेस्ट करने वाले हैं तो पचास रुपये इन्वेस्ट करें Bonds में, Mutual Funds में, जहाँ पर रिस्क बहुत कम होता है और मिलने वाला रिटर्न भी नॉर्मल होता है, ताकि आपकी कैपिटल सेफ रहे।
थर्टी परसेंट जो इन्वेस्ट करें वो ग्रोथ के लिए इन्वेस्ट करें, जैसे आप लार्ज कैप कंपनी शेयर में इन्वेस्ट करें या मिड कैप कंपनी शेयर में इन्वेस्ट करें। अब ये लार्ज कैप या मिड कैप कंपनीज क्या होती हैं? तो जिन कंपनीज की मार्केट कैपिटलाइजेशन एक लाख करोड़ से ऊपर होती है वो सारी लार्ज कैप होती हैं, और जिनकी कैपिटलाइ मार्केट कैपिटलाइजेशन बीस हज़ार करोड़ से लेकर एक लाख करोड़ के बीच में होती है वो सारी मिड कैप कंपनीज होती हैं, और जिनकी बीस हज़ार करोड़ से नीचे होती है वो सारी स्मॉल कैप कंपनीज होती हैं। ट्वेंटी परसेंट जो इन्वेस्ट करें ना वो ऐसी कंपनीज में करें जहां पर ग्रोथ की संभावनाएं बहुत ज़्यादा हैं, और वो कौन सी कंपनी है? वो स्मॉल कैप कंपनीज हैं जहां पर आप अपना ट्वेंटी परसेंट इन्वेस्ट करें। मतलब अगर सौ रुपये इन्वेस्ट करने हैं तो पचास रुपये इन्वेस्ट करने हैं आपको Bonds में, Mutual Funds में, तीस रुपये इन्वेस्ट करने हैं आपको लार्ज कैप या मिड कैप कंपनीज में, और बीस रुपये इन्वेस्ट करने हैं स्मॉल कैप कंपनीज में। अगली वीडियो में हम बात करेंगे कि किसी भी कंपनी के शेयर अगर हम खरीदते हैं तो उसकी pb ratio हम कैसे चेक करते हैं, ईपीएस कैसे चेक करते हैं, और उसके अलावा पी रेशो का क्या बेनिफिट है, क्यों हमें चेक करनी चाहिए, कंपनी का डी रेशो हम कैसे चेक करते हैं, roi कैसे चेक करते हैं और current ratio कैसे चेक करते हैं। इन पांच तरह की रेशोज को चेक करके हम कैसे डिसाइड करते हैं कि कौन सा शेयर मार्केट में सस्ता है या महंगा। और इस सीरीज से संबंधित यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है या जो आपने आज सीखा है उससे रिलेटेड कोई भी डाउट है तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखें, उसका जवाब हम बहुत जल्दी देंगे। इस सीरीज़ को पूरा ध्यान से देखें तभी आप Share Market के बारे में सब कुछ सीख पाएंगे और समझ पाएंगे। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर amit maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।